हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू माई चानल टेकट आफर सक्सेज इस वीडियो में इस्वरो टेकनिकल असिस्टेंट मेकेनिकल एंजिनिरिंग का वीसस्टी का जो एक्जाम हुआ था पचीस फ्रवरी दोजार ठाल को उसके पेपर का सोलूस्टन देखेंगे आये स्टार्ट करते हैं वीडियो क्वेश्चन नमर वन स्कॉच याक मेकेनिजम इज यूज़ टू जनरेट साइन बार के लिए यूज़ करते हैं इसका ओप्शन डी से ही होगा क्वेश्चन नमर टू यंग्स माड़लास, बल्क माड़लास और सियर माड़लास आर रिलेटेड तो रिलेटेड भाई तो तीनो में रिलेशन होता है ये इक्वल टू 9 के जी एपन 3 के प्लस जी इसका ओप्शन बी से होगा यंग्स माड़लास यह होता है यंग्स माड़लास और सियर माड़लास में रिलेशन यंग्स माड़लास और बलक माड़लास में रिलेशन यह होता है इक्वल टू 3 के 1 माइनस 2 म्यू कभी कभी इन दुन फोर्मूला पे नोमिरकल आ जाता है क्वेशन नेमर थिरी मेटेरियल्स यूज़ फर थ्रेड रोलिंग ओप्रेशन सुड़ भी डेक्टारिन मेटेरियल्स यूज़ करते हैं थ्रेड डोलिंग में इसका ओप्शन यह सही होगा क्वेशन नेमर फोर वीच अब दा फॉलिंग इस नोट एकाज और वेल्ड इस फेटर क्वाल्टी ओप कंजुमेबल्स के कारण होता है वेल्ड इस पेटर हाई वेल्डिंग करेंट के कारण भी होता है रोंग फोलिंग के कारण नहीं होता है इसका ओप्शन यह सही होगा क्वेशन नोट फाइब ओपन सर्कित टेस्ट ओन अटर्फार्मर इस तू मेजर इस कोर लोस मेजर करता है इसका ओप्शन डी सही होगा question number six dow metal is an alloy of dow metal magnesium का alloy होता है इसका option B सही होगा इसमें 88% magnesium होता है 9% aluminium होता है और other copper होता है dow metal में question number seven mand process is used for extraction of nickel इसका option C सही होगा nickel के extraction के लिए यूज करते हैं amount process question number eight ये shaft show in figure ये shaft है rotates at a rate of hundred regulation per minute against a constant torque thousand newton meter the power required to rotate the shaft is तो shaft को rotate करने के लिए कितना power के हो सकता होगी इसमें given है n equal to hundred revolution per minute और torque t thousand newton minute newton meter ये पावर का फ्रमूला होता है p equal to two pi n t upon sixty two pi n hundred है t thousand है sixty तो इसका solve करने के बाद इसका answer आ जागा ten point for seven kilowatt के आसपास इसका option D से होगा question number nine the equilibrium state of a substance which co-exist in solid liquid and vapor form at a single point is called triple point होता है इसका option C से होगा graph ग्राफ देखते है इदर pressure इदर temperature A triple point होगा triple point होगा a liquid. either solid. question no.10 two perfectly elastic spherical bodies of equal mass are at rest on a smooth horizontal table one of balls is given a velocity v and made to strike on the other wall both walls after the impact will move with a velocity यह horizontal table है इस पर दो wall रखा हुआ है एक wall को V velocity से दुसरे wall पर strike करने के बाद दोनों wall की velocity पूछ रहा है इसकी वेलसेटी जी होगे जीरो होगे और दोनों wall की वेलसेटी VF माल लिजेए इक्वल मास दे रखा है दोनों wall की M तो इसका formula होगा तो यहां से हम निकाल लेंगे M1 के जगा M रखने पे V1 दिया है V प्लस M2 M V2 जीरो होगा यहां से VF निकाल लेंगे Mv एक्वल टो 2 M V F M सेम कर जाएगा VF एक्वल टो V अपन 2 इसका option D एंसर होगा question number 11 number of minimum control point required to generate a quadratic V-spline curve quadratic equation होता है A X square plus B X plus C मतलब इसके लिए minimum control point required होगा 2 plus 1 इसका option B सही होगा यही अगर 4 point वाला equation के बारे में पूछा होता जैसे A X के पावर 4 plus V X plus C तो इसमें minimum control point होता 4 plus 1 equal to 5 question number 12 which is a positive drive timing build positive drive होता है इसका option D से होगा यह friction नहीं होगा timing belt में नहीं तो अधर round belt, flat belt, cross belt में friction होता है तो इसके वाई से यह positive drive नहीं होगा यहीं होगा यहीं होगा यहीं होगा यहीं होगा इस पॉइंट थ्री यह पेर है इससे इसमें एलिफेंट को बांधा गया है जब एलिफेंट खीचेगी तो रो पे T1 टेंसन होगा इसके रियक्षन से इधर T2 टेंसन जणेरेट होगा दें ड्रोप का T1 प्लस T2 का एक्वेशन होता है T1 अपन T2 इक्वेल टू E मू थीटा ब्यू गिवेन है पॉइंट थीटा हो जाएगा 2 पाई इन्टू टिस एराउंड गिवेन है यहापे 2 हो जाएगा ठीटा इक्वेल टू हो जाएगा 4 पाई T1 1000 गिवेन है T2 निकालना है तो फॉर्मूला भी रखने पर T1 के जगा 1000 अपन T2 इक्वेल टू E के पाउड पॉइंट थी इन्टू 4 पाई यहाँ से क्वेल्कुलेट करके T2 हम लोग निकालना है T2 आजाएगा 23 K G F इसका एंसर D से होगा Q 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 फोरिशिटी का कोई यूनिट नहीं होता है इसका ओप्शन बी सही होगा question number 15 इसका ओप्शन नहीं होता है यह रिमूब डिसॉल्व गैसे फोर्व फिट वाटर ओप्शन इसका यह सही होगा question number 16 principle plans in a strained body are principle plan पे no shear stress होता है इसका option C से होगा plants which have no shear stress question number 17 a 5 mm long ladder is resting on a smooth vertical wall with its lower end 3 meter from the wall what should be the coefficient of friction between the ladder and floor for equilibrium यह वाल है यह होरिजेंटल वाल पे एक लेडर है जिसकी लंबाई फाइब मीटर दे रखा है यह लेंध दे रखा है थिरी लेडर का लोड डबलो इसकी बाई से लेडर इधर फिशलने का प्रियास करेगा तो इसके विर्पिरित फ्रिक्शन फोर्च लगेगा एप सी और यहाँ पर नॉर्मल फोर्च एफ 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 मल जी पॉइंट एफ यहाँ पर बी यहाँ पर सी एफ सी एक सी इकिल होजायागा मुदॉ coefficient of friction इंट न्रमल फोर्च फन σ व इक्वल टू जिरो और जन्टल कॉम्पनेट वर्टिकल कॉम्पनेट जिरो फो एक्लिविरियम तो वर्टिकल कॉम्पनेट है डबलो माइनस एक नॉर्मल फोर्स है एफन एक्वल टू जिरो डबलो इक्वल टू हो जाएगा एफन अब पॉइंट ए पर मॉमेंट लेने पर है सिगमा इमे एक्वल टू जिरो तो मॉमेंट लेंगे वन प्वाइप इंटू डबलो डबलो लेडर का लोड है प्लस 4 mu fn minus 3 fn equal to 0 तो w is equal to fn रखने पर सब fn के और term में हो जाएगा यहां से हम लोग mu निकाल लेंगे तो आज आगा mu 3 upon 8 इसका एंसर option b सही होगा question number 18 Newton's law of viscosity states that for a Newtonian fluid the यह इसरो के previous paper में आचुका है VSSC के 2016 वाले paper में shear stress is proportional to rate of shear strain इसका option b सही होगा Newtonian fluid के लिए होता है question number 19 anodizing is the most commonly applied surface treatment for the alloys of anodizing aluminum के लिए करते हैं इसका option b सही होगा question number 20 positional tolerance is represented by option d roundness के लिए यूज करते हैं option b cylindricity tolerance के लिए यूज करते हैं option a concentricity tolerance के लिए यूज करते हैं option c positional tolerance के लिए यूज करते हैं इसका option c इसका लिए यूज करते हैं question number 21 for a cemented carbide turning tool Taylor life Taylor tool life exponent is 0.25 if the cutting speed is half that tool life will increase by Taylor equation होता है V T N equal to constant यहां से V 1 T 1 N equal to V 2 T 2 N given है N equal to 0.25 or V 2 equal to V 1 by 2 then T 2 upon T 1 N equal to V 1 upon V 2 T 2 upon T 1 equal to V 1 upon V 2 1 1 by 0.25 equal to T 1 T 2 upon T 1 T 1 equal to V 1 upon V 1 upon 2 1 1 1 by 0.25 1 by तो इसको solve औरेंगे तो 16 answer आजाएगा 16 times इसका option यह सही है question number 22 for the same maximum pressure and heat input the maximum air extender efficiency is यहाँ पर maximum pressure है तो maximum pressure के लिए diesel cycle उस करते है maximum condition राता है तो maximum condition में dual cycle efficiency बीच में रहता है auto और diesel के question number 23 a ball is dropped from a height 10 meter on a smooth floor and after the impact the ball bounce to a height of 2.5 meter the coefficient of restitution between the ball and floor is to coefficient of restitution होता है related velocity after impact upon related velocity before impact देखते हैं देखते हैं इस फिगर में यह बॉल है 10 meter height से गिराते हैं इसको तो यह bounce करता है 2.5 meter उपर इसकी वेलोसिटी वी 1 इसकी वेलोसिटी वी 2 होगी तो coefficient of restitution V2 minus V1 upon U1 minus U2 यहाँ पर V2 होगा टकराने के बाद बोल और यहाँ से start होगा तो U1 वेलोसिटी होगा तो V2 जीरो होगा और U1 जीरो तो V1 upon U2 equal to होजाएगा under root 2 V1 upon U2 equal to होजाएगा under root 2 G H2 upon 2G H1 equal to under 2G 2G कट जाएगा 2.5 upon 10 equal to यहाँ से solve करने पैंसर आजाएगा 0.5 0.5 का एंसर 0.5 option D से ही होगा question number 24 when the state of being changed from gas to liquid through the process of condensation दाल टम्प्रेचर condensation प्रोसे में टम्प्रेचर कॉंस्टेंट होता है इसका option C से ही होगा question number 25 इसका पिछले पेपर में आ चुका है 2016 वाले पेपर में एक एंटिलीवर बीम है उस पर bending moment M लग रहा है तब deflection पुछ रहा है तो bending moment M है तो deflection हो जाएगा M L square upon 2 E 3 E इसका option D से होगा अगर यही point load होता है इसका deflection का formula होता है M L square upon 3 E I question number 26 the number of instantaneous center for a mechanism with N link is इसका formula होता है N N minus 1 upon 2 option C से होगा question number 27 the colorage component of acceleration of a slider moving with velocity V on a link having angular velocity omega तो इसका formula होता है 2 omega V option B option B से होगा इसका question number 28 waiver number is defined as the ratio of inertia force to surface tension force option B इसका से होगा dimensionless number से एक q what is the ratio of same preparation to the average value of the alternating current waveform is called form factor होता है option c से ही होगा इसका question number 30 इसमें age of age of father पुछ रखा है माल लेते father का age x और son का age y है तो first condition से x equal to 3y plus 3 यह यहाँ पर दियाओ first condition then 5 before second condition x minus 5 equal to 5 यह second condition यह 5y minus तो x minus 5y equal to minus 2,1 equation 1 equation 2 दोनों को solve करेंगे son की age y equal to 12 आ जाएगा और father की age x equal to 39 इसका option यह से ही होगा question number 31 pyrometer deals with the measurement of pyrometer temperature measurement करता है इसका option यह elevated temperature होगा question number 32 endurance limit is associated with इसका option d से होगा fatigue question number 33 mass capital M spring mass small M stiffness K then natural frequency पूछागा है तो natural frequency का formula हाता है omega N equal to under root K upon capital M plus small M upon 3 इसका option C से होगा question number 34 relation between the relation between true strain and engineering strain इसका relation option B से होगा question number 35 which of the following materials generally exhibits a yield point इसका option B से होगा nailed and hot rolled mild steel question number 36 electron beam welding is generally carried out at electrode beam welding vacuum में होता है option इसे होगा vacuum question number 37 central of circle given है end of diameter is ये point है तो other इंड पूछ रखा इसमें माली ये circle है इसका central center ये है 2 minus 3 यहाँ पर one inner diameter का minus 3 2 यह ऐसे एक लाइन ले लेंगे यहाँ पर second in हो जाएगा x y माल लिजे इसको simple ऐसे denote कर सकते हैं एक ये point है एक ये point है middle वाला center है तो ये center 2 minus 3 ये point x y माल लिजे और ये minus 3 2 तो इसका simple सा कोश्चन है minus 3 plus x ये plus ये one two equal to 2 हो जाएगा ये point 2 यहाँ से x आजाएगा 7 ऐसे ही ये 2 ये y 8 इसका answer होगा C question number 38 when to spring with stiffness k in series their equivalent stiffness will be ये ये एक spring है series में ये दूसरा spring यहाँ पर load लगा हुआ है M इसका stiffness k इसका stiffness k तो k equivalent होता है series में अगर हो तो k1 k2 upon k1 plus k2 k1 अगर k2 equal to k है तो k square upon k plus k equal to k square upon 2k equal to k upon 2 इसका answer C से होगा k upon 2 question number 39 इसकी इसकी हो जाएगी 1 minus T2 upon T1 option वी सही है question number 40 18 upon 8 stainless steel refers to stainless steel grade with composition ये कई exam में आचुका है इसका composition होता है 18% chromium and 8% nickel option A सही होगा answer thanks friends अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो please subscribe my channel अखा लगा हे लगा है तोखियो नहीजैस Chॹ झाल झाल